नमस्कार, आप देख रहे हैं filmibeat. Sushant की मौत के साथ ही एक और नाम लगातार सुर्खियों में है और वो है Rhea Chakravarty. Rhea Chakravarty उस वक्त भी सुर्खियों में थी जब उन्होंने Mahesh Bhatt के साथ ऐसी फोटो शेयर की थी। जी हाँ, उस वक्त हर कोई उन्हें ट्रोल करता नजर आया था। Mahesh Bhatt के 70वें जन्मदिन पर Rhea Chakravarty ने उन्हें बधाई दी थी, लेकिन रिया का Mahesh Bhatt को बधाई देना भारी पड़ गया था। दरअसल Rhea Chakravarty ने इंस्टा पर अपनी और Mahesh Bhatt की ऐसी तस्वीर शेयर की जिसमें ये दोनों एक दूसरे को कुछ इस तरह से गले लगाए हुए और कंधे पर सिर रखे हुए नजर आ रहे थे। इसके बाद से फैंस ने उन्हें खूब खरी खोटी सुनाई। ये बात फिल्म जलेबी के दौर की है। कुछ ने इस जोड़ी को अनूप जलोटा और जसलीन मथारू भी कह दिया था। रिया उस वक्त भी सुर्खियों में आई जब वो अक्सर सुशांत के साथ देखी जाने लगी। हालांकि कभी इस रिश्ते पर दोनों ने खुलकर बात नहीं की, लेकिन अक्सर दोनों साथ नजर आते थे। कभी पहाड़ों पर तो कभी घर में तो कभी जिम में, हर जगह सुशांत के साथ रिया नजर आती थी और अब भी लगातार चर्चाओं में है रिया। समझ नहीं आ रहा कि क्या वाकई रिया और सुशांत के रिश्ते में सब कुछ ठीक ठाक था, क्योंकि मशहूर डायरेक्टर Mahesh Bhatt के करीबी एसोसिएट और लेखक Suhrita Sengupta की माने तो रिया को भी सुशांत से लगने लगा था डर। एक घटना का जिक्र करते हुए सुहित्रा ने बताया था कि रिया और सुशांत एक दिन साथ बैठकर एक मूवी देख रहे थे, तभी सुशांत ने कहा कि उन्होंने अनुराग कश्यप की फिल्म को ना कह दिया है तो वो मुझे भी मार देगा। ये सुनकर रिया को भी सुशांत से डर लगने लगा। सुशांत ने कहा, जब ये बातें Mahesh Bhatt को पता चली तो उन्होंने भी रिया को सुशांत से दूर रहने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि अगर वो सुशांत के साथ रही तो इसका बुरा असर उन पर भी पड़ेगा। इसके बाद से रिया सुशांत से अलग होने का फैसला ले चुकी थी। रिया बस सुशांत की बहन का मुंबई आने का इंतजार कर रही थी। सुशांत की बहन के आते ही रिया सुशांत के घर से चली गई। Rhea Chakravarty एक बार फिर से खबरों में है। सुशांत के बारे में उनसे पूछताछ चल रही है। अब देखते हैं रिया का क्या स्टेटमेंट आता है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही।